तो ओल्ड इज़ गोल्ड में आपका स्वागत। स्वास्थ्य संबंधी चर्चा में होम्योपैथिक के अंदर एक दवा जो हार्ट के लिए अमृत के समान है, जिसका नाम है CRATAEGUS ऑक्साइकेंथा। जब बात हार्ट की चल पड़ी है और ये मौसम भयंकर ठंड का है, एक बात हम कहना चाहते हैं आपको कि जो हार्ट के पेशेंट हैं या जिनकी बाईपास हो चुकी है या जिनका स्टेंट लगा हुआ है या जिनका बीपी हाई रहता है या जिनको कोलेस्ट्रॉल बढ़ा रहता है, अत्यधिक बहुत ही आवश्यक हो तो सुबह और रात्रि घर से बाहर ना निकलें, रजाई में रहें, टीवी देखते रहें, बच्चों से कहानी कहें। महज पंद्रह बीस दिन की बात है, उसके बाद में कोई ऐसी बात नहीं। और जो मॉर्निंग वॉक करते हैं हार्ट के पेशेंट, उनको बीस पच्चीस दिन के लिए विश्राम दे देना चाहिए, वॉकिंग नहीं करें। यदि वॉकिंग करने का ही शौक है तो अच्छी धूप खिली हो नौ बजे कर सकते हैं। मेरा कहने का मतलब ये कि बीपी और हार्ट का पेशेंट इस तेज ठंड से जहाँ तक हो बचें, सफ़र करने से बचें। अब अत्यधिक ही महत्वपूर्ण काम आ पड़े तो वो एक अलग बात होती है। तो हार्ट की जो दवा जिसका मैं जिक्र कर रहा हूँ, CRATAEGUS ऑक्साइकेंथा, ये हार्ट का टॉनिक है, लेकिन इसके बारे में मैं बताऊंगा। तो देखिए, एक वो गाना है कि बातें हैं बातों का क्या, कसम वादे प्यार वफा, वादे हैं वादों का क्या। तो हर एक दवा के अंदर ये नियम लागू होता है।
CRATAEGUS के लिए लिखा है कि ये आर्टरीज को खुला रखती है, ब्लॉकेड नहीं होने देती। लेकिन आदमी CRATAEGUS लेते हुए भी उसकी आर्टरी ब्लॉकेड हो जाती है। तो इसके अंदर CRATAEGUS का दोष नहीं। पेशेंट तो ये फट से तोप दाग देगा कि मैं बरसों से CRATAEGUS खा रहा हूँ, मुझे क्यों हृदयघात हुआ, क्यों मेरी आर्टरी ब्लॉकेड हुई। तो इसके पीछे जो कारण हैं वो नहीं बताते कोई। अब आप CRATAEGUS खाते रहें, CRATAEGUS लेते रहें और आपकी दिनचर्या हर एक दिन बाद कचौरी खाना, समोसा खाना, कभी दिन में सोना, कभी रात को जगना, कभी क्या करना, कोई टाइम नहीं, कोई टेबल नहीं, कोई मेहनती काम नहीं करना, पड़े रहना, खाते रहना, मोटापा बढ़ा लेना, तो CRATAEGUS क्या करेगा? आर्टरीज ब्लॉकेड होएगी, CRATAEGUS कितनी मदद करेगा आपकी? आप तो पहाड़ पे पहाड़ लादे ही जा रहे हो अपने ऊपर। तो CRATAEGUS लेने वाला जो दवा है वो दवा कभी गलत नहीं है, जो लिखा गया है वो कभी गलत नहीं है। लेकिन आप दवा लेते हुए जो दिनचर्या के नियम हैं मनुष्य के, उनका पालन अगर आप करेंगे तो आपकी कोई आर्टरीज ब्लॉकेड नहीं होगी और आप पूरी उम्र लेंगे। तो CRATAEGUS के बारे में मेरा कहना ये है कि अब आप अपने आप को काबू में रख पाते हैं या नहीं रख पाते हैं, फिर भी CRATAEGUS को बंद नहीं करें, लेते रहें और दिनचर्या का पालन करते हुए लेंगे तो कहना ही क्या। और वैसे भी अगर आप लेते हैं तो वो आपकी मदद ही करेगी। आपका नुकसान अगर एक रुपया का होना है वो बारह आने का ही होने देगी। ये इतनी अच्छी हार्ट टॉनिक है और जिनके भी हृदय कमज़ोर हैं या कमज़ोर दिल के आदमी हैं, वो भी इसका सेवन कर सकते हैं। इसके कोई दुष्प्रभाव सामने नहीं आए। और आज के वक्त के अंदर कोई आदमी ऐसा नहीं जिसकी जांच कराने पर एक आध आर्टरी ब्लॉकेड ना हो। सभी लोग स्ट्रेस के अंदर जीते हैं। एक समझने की बात है, सभी लोग स्ट्रेस के अंदर जीते हैं, डिप्रेशन के शिकार हैं। कोई का कुछ हो गया, कोई का कुछ हो गया, आदमी का दिमाग फिर ही नहीं। तो हृदय बलवान कैसे होगा? तो CRATAEGUS का तमाम ज़िंदगी लें, कोई हर्ज नहीं। CRATAEGUS मदर टिंचर में सबसे बढ़िया काम करता है। ये एक धारणा लोगों की बैठी हुई है। तो इसका हमेशा लंबे समय तक इस्तेमाल तो मदर टिंचर में करिए। और कोई बीपी का अगर रोगी है और वो CRATAEGUS का मदर टिंचर लेता आ रहा है और अचानक बीपी बढ़ गया तो CRATAEGUS एक हज़ार की या दो सौ की एक दो खुराक ले ले, बीपी कम हो जाएगा। अब आप ये मेरे को मत कहना कि मदर टिंचर लेते हुए आप पोटेंसी क्यों दे रहे हैं, ये ये मेरी मर्जी की बात है, यूँ मान के चलो, मैं कोई अहम से नहीं कहता, कोई मेरा बनाया नियम नहीं चलता, लेकिन कभी-कभी उनके अंदर सुधार करने का अधिकार प्राप्त होता है तो वो करना होता है। CRATAEGUS 200 में भी बढ़िया काम करता है, 1000 में भी, लेकिन ये रोज़ नहीं, ये जब बीपी हाई हो तो ले, नहीं तो बिल्कुल ना लें, मदर टिंचर ही लें। और इसके मदर टिंचर के साथ में अर्जुना का मदर टिंचर भी आप शामिल कर लें। अब मैं आपको इसके बारे में बताता हूँ। वैसे तो कई रोगों में लाभकारी है ये, लेकिन दिल के लोगों में तो बहुत ही अच्छा असर करती है। CRATAEGUS इसके रोगी के सिर के अंदर खून जमा हो जाना, सिर के पीछे के हिस्से और गर्दन में दर्द होना, सिर का घूमना आदि सिर के रोगों के लक्षणों में CRATAEGUS देने से लाभ मिलता है।
शरीर के जो बाहरी अंग है, हाथ पैरों का ठंडा हो जाना, पूरे शरीर में सूजन आना, शरीर में ऐसे महसूस होना जैसे कि शरीर बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो गया हो, आदि लक्षणों में CRATAEGUS ऑक्साइकेंथा का प्रयोग होना चाहिए। श्वास से संबंधित लक्षण, थोड़ी सी भी शारीरिक मेहनत करते ही सांस फूलने लगना, तो इसका मतलब सीधा साफ जाहिर है कि हृदय कमज़ोर होने पर ही ऐसा होता है। दम सा घुटता महसूस होना, सांस लेने और सांस को छोड़ने में परेशानी आना आदि लक्षणों के आधार पर रोगी को CRATAEGUS ऑक्साइकेंथा का सेवन कराने से लाभदायक होता है। दिल के लक्षणों में बहुत तेजी से होने वाला दर्द, शरीर में खून की कमी हो जाने के कारण दिल को ढकने वाली जो झिल्ली है उसमें दर्द सा महसूस होना, नाड़ी का बहुत धीरे धीरे चलना आदि दिल के रोगों के लक्षणों में रोगी को CRATAEGUS देने से लाभ मिलता है। इसके रोगी के रोग लक्षण जो हैं, गर्म कमरे के अंदर बढ़ते हैं, थोड़ी सी मेहनत करते ही बढ़ते हैं और रात के समय मन में भय रहता है और वात रोग होने के कारण भी तकलीफ बढ़ जाती है और शमन मतलब आराम मिलता है ताज़ी हवा में चुपचाप रहने से और आराम करने से रोग कम हो जाता है। इसके बराबर की दवाइयाँ एपिस, आर्सेनिक और ब्रायोनिया, कन्वेलेरिया और digitalis, ferrum phos, gelsemium, ipecac, kali carb, lachesis, lycopodium, mercur, merc sulph, natrum sulph, phosphorus, rhus tox, veratrum viride से की जा सकती है। इसमें विरेट्रम विरिडी, तो ये कई जो दवाएं हैं ये इनकी इसके साथ तुलना की जाती है। CRATAEGUS जो होता है उसके अंदर जो ब्लड प्रेशर का रोगी है और वो ब्लड प्रेशर की गोली लेता है और गोली लेते हुए भी उसका बीपी बिल्कुल नॉर्मल नहीं होता, 170 रहता है या 100 रहता है। तो जितने आदमी की आयु होती है तो उसके अंदर 100 प्लस कर देना चाहिए, वो बीपी सही होता है। जैसे किसी की आयु मान लो सत्तर साल है तो उसमें सौ जोड़ दो तो एक सौ सत्तर हो गया। तो ऊपर का ब्लड प्रेशर अगर एक सौ सत्तर है तो कोई घबराने वाली बात नहीं, लेकिन इसके अंदर एक बात ज़रूर है कि सौ में कुछ रोगी ऐसे होते हैं दो चार, जिनको 130 के बाद ही सहन नहीं होता। ये एक अलग बात है, इसलिए अपने अपने शरीर की तासीर के हिसाब से होता है। और ये जो मौसम है सर्द बहुत ज़्यादा ठंडी तो इसके अंदर अपना रक्त है, वो जमता है और रक्त को जमने नहीं देना चाहिए। इसलिए अपन लोग रात को रजाई वगैरह अलाव के सामने बैठना करना या खान पान ऐसी चीज़ों का हो, जैसे लहसुन है, जैसे गुड़ है, जैसे तिल के लड्डू हैं तो इस मौसम के, इस ऋतु के अनुसार ही खान पान आप रखें ताकि आपकी बॉडी को गर्माहट मिलती रहे। ऐसे वक्त के अंदर अब फैशन ऐसा हो गया कि कोई पार्टी हुई, किसी का बर्थडे हुआ तो कुछ भी लोग नहीं देखते, ऐसे मौसम में भी जाकर के केसरिया कुल्फी खा के आते हैं। ये गलत बात है। अरे ठीक है, आपको खुशी है, आपका जन्मदिन है या आपके बच्चे का बर्थडे है, आपने और बहुत चीज़ें हैं खाने की, तो इस तरह अगर खान पान गलत रखेंगे तो शरीर कैसे ठीक रहेगा। हाँ, तो सर्दी में शरीर को गर्म रखना और गर्मी की मौसम में शरीर को तर रखना, यानी कि तरावट में रखना ही एक तरह का जीवन होता है। क्योंकि आप और हम जिस मिट्टी में पैदा हुए हैं भारत देश के अंदर, तो कुदरत ने ही चार ऋतुएँ बनाई है। तो कुछ ऐसी जगह हैं जहाँ इस वक्त गर्मी है, ठंडी नहीं, वो एक अलग बात है, लेकिन कुल मिलाकर के चार ही मौसम होते हैं। तो ये शरद ऋतु है। शरद ऋतु के अंदर गुड़ का और तिल का प्रयोग करने से आपकी सेहत को छोटे मोटे कोई रोग नहीं होंगे।
आप ताज्जुब करेंगे अगर आपको जुकाम हो गया है, मान लीजिए इसी वक्त जुकाम हो गया, आपके घर के अंदर कोई सेरोडिन या कोई भी गोली नहीं, कुछ भी नहीं है, यूँ मान के चलो आपके घर के अंदर खाने की कोई दवाई नहीं, तो कुदरत क्या करती है, आपको गुड़ के अंदर तिल का तेल और गुड़ और आटा, इसका च्यवनप्राश जैसा हलवा बना लें तिल के तेल में गुड़ डाल के, चीनी मत डाल देना, चीनी जहर होती है। तो एक आदमी जितना हलवा बना लें, दस मिनट में बन जाएगा। और पहले पानी पी लें, उस हलवे को खा लें आप चम्मच से, कोई चीज़ साथ में नहीं खाएं। और खाने के बाद रजाई के अंदर दुबक जाएं। सुबह ही आपको लगेगा कि आपका जुकाम रफू चक्कर हो गया। ये है आपके रसोई के अंदर ही सब कुछ इलाज है। गुड़ हर घर के अंदर मिलता है, तिल का तेल मिलता है, आटा रहता ही है। एक दस मिनट का काम है। अगर जुकाम है तीन रात, लेकिन इसको दिन में नहीं खाना चाहिए, रात को सोते वक्त खाएं और पानी पहले पी लें, इसके ऊपर पानी ना पिएं। घंटा डेढ़ घंटा, फिर रात को जब आँख खुलती है जब पानी पिएं। तो इस मौसम से बचाने के लिए शकरकंदी का प्रयोग करें। रात को भून करके शकरकंदी आप खा सकते हैं और दिन में बारह दो बजे अमरूद का सेवन कर सकते हैं, अनार का सेवन कर सकते हैं। मेरे कहने का मतलब कि इस मौसम में जो चीज़ें कुदरत पैदा करती है उनका सेवन करें। और CRATAEGUS के साथ के अंदर अर्जुना मदर टिंचर, तो आधे कप पानी में गुनगुना पानी होना चाहिए। अगर आपको कोई तकलीफ़ नहीं है, आप ठीक हैं, फिर भी आपको रहता है कि कुछ मेरा हृदय कमज़ोर है या हल्का फुल्का बीपी रहता है, तो टू टाइम ही लें, दस दस बूंद दोनों की मिला के आधे कप पानी में सुबह और शाम को लें। और जो ऑलरेडी हार्ट के पेशेंट हैं या बीपी के पेशेंट है तो वो कंटिन्यू लगातार ही लें बारह ही महीना, और दिन में तीन बार लें। और जब जिस वक्त बीपी बढ़ जाता है तो उस वक्त पंद्रह पंद्रह मिनट के अंदर खुराकें ले लें, तो उनका बीपी वालों का एक जो कॉम्बिनेशन है, वो मैं डिस्क्रिप्शन पे लिखता हूँ, उन सब मदर टिंचर्स को मिला करके अगर हाई बीपी के रोगी लेंगे तो गोली खाते हुए भी जिनका बीपी बढ़ता है वो नहीं बढ़ेगा। ऐसा नहीं हो कि आप ये कॉम्बिनेशन ले रहे हैं और बीपी की गोली छोड़ देंगे, ये गलती ना करना। हमसे एक ने सवाल किया कि ये ब्लड प्रेशर का जो रोग है ये जड़ से ठीक क्यों नहीं होता? तो हमने जवाब दिया कि ये जड़ से ठीक हो सकता है, लेकिन ये क्यों नहीं ठीक होता इसकी भी वजह है। कि इसकी वजह कहीं नहीं लिखी। सारे डॉक्टर ये कहते हैं कि तमाम उम्र दवाई लेनी पड़ेगी बीपी की। मैंने कहा वो भी ठीक कहते हैं कि ये कैसे होता है, कि ये यूँ होता है। हमने जवाब दिया, आपको जब मालूम हो गया कि आपको हाई ब्लड प्रेशर है, आप समझदार हैं, आप गोली खाना शुरू कर दिया। अगर आप मूर्ख हैं, कोई दिन गोली न खाई और आपको मन में याद नहीं आई तो आपका बीपी वो ही रहेगा। लेकिन जैसे ही अगर आपको ख्याल आ गया ऑफिस में, घर से बाहर, कि आज सुबह की खुराक खानी भूल गए, वो जैसे ही याद आया और आपका बीपी 15-20 पॉइंट बढ़ गया और डॉक्टर से न पाएंगे तो कहेंगे कि हम आज सुबह की गोली नहीं खाई इसलिए बढ़ गया ये। तो डॉक्टर तो यही कहेंगे कि भाई गोली खाने में चूको मत। तो ये एक जरा सा डिप्रेशन, जरा सा जोर से बोलना, नींद नहीं निकालना और दिमाग में एक बार नहीं घर कर जाती है कि मैं बीपी का रोगी हूँ, कहीं मेरा बीपी नहीं बढ़ जाए। हर एक बात पे इस बात को सोचना, ये एक बीमारी जो हर इंसान में जो बुद्धिजीवी हैं उनको जब ये हो जाती है तो वो अपने मन से ये ख्यालात नहीं निकाल पाते और उनके सोचते ही उनका बीपी अप हो जाता है। ये एक सोचने की बीमारी है। अगर आदमी ऐसा नहीं सोचे तो कुछ भी नहीं है, लेकिन ये सोच की बीमारी है। और कोई भी जो बीपी का रोगी है वो अपने आप को इसके लिए तैयार नहीं कर सकता।
कि वो भूल जाए, इसलिए हमेशा ही गोली खानी पड़ेगी। और गोली खाते हुए भी अगर बढ़ता है तो इन दवाओं का सहारा लें ताकि आपको गोलियां कम खाने पड़े। दोस्तों, आज का ये वीडियो CRATAEGUS वास्तव में हार्ट टॉनिक है। इसकी जब प्रूविंग हुई तो 160 बूंद तक इसको खिलाया गया तो किसी को मामूली दस्त आया। एक तो इसकी प्रूविंग के अंदर, एक जो पेसिफालोरा मदर टिंचर है वो भी इसका सहयोगी है, उसकी प्रूविंग के अंदर भी यही आया। तो कहने का मतलब का कोई विशेष साइड इफ़ेक्ट प्रूविंग में पैदा नहीं हुए, इसलिए ये दवा बिल्कुल सेफ है। Thanks.